हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग WITH का जो हमारा preposition है उसके बारे में सीखेंगे। इसका हम लोग Postm करेंगे दोस्त। ये हम लोग का Postm का सीरीज चल रहा है Prepositions का। इसमें हम लोग सीखेंगे कि वर्ब के साथ कैसे WITH यूज़ होता है, एडजेक्टिव के साथ कैसे यूज़ होता है, नाउन के साथ कैसे यूज़ होता है। दोस्त, मोस्ट ऑफ द एग्जाम्पल्स जो हम लोग यहाँ पर लेते हैं वो किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ रहता है। तो आज हम लोग सीखते हैं दोस्त, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, नोटबुक लेंगे दोस्त, इसका हम लोग अपना नोटबुक पे सारा लिख लेंगे, इस बढ़िया से हम लोग फेयर करते हैं और इसका हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है दोस्त, चलो शुरू करते हैं। आप WITH वर्ब के साथ कैसे लगता है दोस्त? वर्ब के साथ लगता है जब हम लोग agree, compare, complete, comply, disagree, tell, interfere, part, quarrel, threaten के साथ हम लोग WITH लगाते हैं और ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं दोस्त। जैसे हम लोग कभी-कभी क्या करते हैं, walk, dance, drink, live, sleep के साथ भी WITH का इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे, I fully agree with you, मतलब यहाँ पर क्या होता है, मैं पूरी तरीके से आपसे सहमत हूँ। एग्री WITH का मतलब क्या हो जाता है दोस्त, मैं आपकी बातों, जो भी आपका बात है मैं उससे सहमत होता हूँ आपसे, तो हम लोग WITH का प्रयोग करते हैं दोस्त। We hear with our ears, हम लोग हमेशा बोलते हैं, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने कानों से सुनते हैं। We see with our eyes, हम लोग अपनी आंखों से देखते हैं। We write with our hand, हम लोग अपने हाथों से लिखते हैं। मतलब जब हम लोग इस तरह का वर्ब का यूज करेंगे तो उसके साथ हम लोग WITH का प्रयोग करेंगे दोस्त। यहां देखेंगे WITH का प्रयोग करेंगे, ठीक है। Cut it with a knife, कोई चीज आपके पास है, इसको चाकू से काटिए, ठीक है, चाकू से काटो। कोई भी चीज होता है हम लोग उसको क्या बोलते हैं, cut it with knife. He is sick with fever. अब देखेंगे हम लोग यहां पर जो सिक है, सिक मतलब क्या होता है, बीमार। वो कैसे है भैया, तो वो बुखार से पीड़ित है, वो बीमार है। I live with my parents, मैं अपने माता पिता के साथ रहता हूं। तो यहां पर हम लोग इसका ख्याल रखेंगे दोस्त। What will you buy with this money, आप इस पैसे से क्या खरीदेंगे, आप इस पैसे से क्या खरीदेंगे। इस तरह से हम लोग वर्ब के साथ इस्तेमाल करेंगे दोस्त। एडजेक्टिव के साथ कैसे इस्तेमाल करते हैं, एडजेक्टिव के साथ कैसे इस्तेमाल करेंगे, acquainted, angry, blessed, busy, disguised, ill, pleased, popular, satisfied, Plus with plus object. दोस्त यहाँ पर हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि जो भी हम लोग यहाँ पर वर्ड्स यूज कर रहे हैं, इधर इन एडजेक्टिव और वर्ब और फिर आप यहाँ नाउन देख लीजिए, जो भी यूज कर रहे हैं सिर्फ इतना ही नहीं है दोस्त, और भी है। बट हम क्या करते हैं, उन शब्दों को ज़्यादा प्रीफर करते हैं जो हमारे एग्जाम्स में या फिर ज़्यादा इसका यूसेज हो रहा हो, उनको हम लोग ज़्यादा यूज करते हैं दोस्त। यहाँ पर क्या करेंगे, I am pleased with his behaviour, मतलब मैं उसके व्यवहार से क्या हूं, बहुत खुश हूं, बहुत आनंदित हूं, उसका व्यवहार इतना अच्छा है ना यार, मुझे बहुत पसंद आया जो उसने, मतलब हम लोगों का जो, अ, क्या बोलते हैं, जो सेवा सत्कार करा, जो वेलकम करा, फैंटास्टिक, फैबुलस। तो हम लोग इस तरह से करेंगे, please with his behaviour. Boss is satisfied with his staff. Boss तो यार जल्दी खुश नहीं होते, फिर भी अगर मान लो बॉस खुश हो जाते हैं तो हम लोगों की किस्मत बहुत अच्छा होता है। Boss is satisfied with his staff, मतलब जो बॉस हैं, जो हम लोगों के जो सीनियर हैं, वो क्या हैं, अपने स्टाफ से, जो उनके नीचे जो काम करने वाले जो एम्प्लॉयज़ हैं उनसे बहुत खुश हैं, क्योंकि वो काम करके बहुत अच्छा दिए हैं। Something like this. India is not at war with any nation. Bharat जो है इस समय किसी भी दूसरे देश के साथ युद्ध पे नहीं है, किसी से युद्ध भी हम लोग नहीं लड़ रहे हैं। तो इस तरह से इसमें हम लोग यहां पर ऐसा लगाएंगे, we are not at war with any nation. ठीक है दोस्त, यहां पर देखेंगे noun plus with plus object. Noun के साथ विथ कैसे लगाते हैं, alliance, comparison, enmity, friendship, love, peace, quarrel, with plus object लगाते हैं दोस्त। ऐसे हम लोग यूज करेंगे। जैसे एक और भी तरीका है, at war, at peace, at friends, at B, यहां पर बी लगाएंगे, in love, fall in love. इस तरह का हम लोग कुछ एग्जाम्पल रखें जो एग्जाम में बहुत आता है दोस्त। क्लोसेट सेट में तो बहुत ज़बरदस्त आता है, फिल इन द ब्लैंक्स में भी आता है, पैसेज के रूप में जो फिल इन द ब्लैंक्स होता है उसका कुछ कुछ सेंटेंस हम उठाकर यहाँ पर लिख देते हैं ताकि हम लोग को समझ में आता रहे। प्लस विथ प्लस पर्सन, जैसे, अ, अभी आगे एग्जाम्पल में देखेंगे, एक और भी तरीका है with plus joy, pride, pleasure, thanks. हम लोग लिखते हैं ना दोस्त, व्हाट्स रॉन्ग विद हिम, उसके साथ क्या गलत हुआ या क्या उसको गलत उसके साथ हो रहा है। ठीक है, अनइवन चीज किसी के साथ घटता है तो हम लोग उसको बोलते हैं व्हाट्स रॉन्ग विथ यू, आपके साथ क्या हुआ जो आप ऐसा बिहेव कर रहे हो मेरे साथ। I can't be friends with bad boys, मैं गंदों, गंदे बच्चों या गंदे लड़कों के साथ मैं कोई अपनी दोस्ती नहीं रख सकता, नहीं करना चाहता। इस तरह से हम लोग यहां पर बात हो जाएगा। स्टॉप फाइटिंग और क्वारलिंग विथ योर ब्रदर, अपने भाई से झगड़ा मत कीजिए, लड़ाई मत कीजिए। अक्सर हम लोग, जब हम लोग छोटे थे तो हम लोग अक्सर दीदी के साथ हमारी झड़ाई होती थी, झड़प हो जाता था दीदी से। तो वैसे भी आप देख सकते हैं, stop fighting quarrelling with your brother, अपने भाई से, अपनी दीदी से, बहन से, जो भी आप लगा सकते हैं, वहाँ पर आप झगड़ा मत कीजिए। तो इसके साथ हम लोग फाइटिंग और क्वारलिंग के साथ हम लोग विथ लगाते हैं दोस्त। He gave me money with pleasure, मतलब आप किसी से पैसा मांगे, दीदी से, भैया से, किसी से पैसा मांगते हैं और वो खुशी से आपको देते हैं, और कभी कभी मन दुखी करके आपको देते हैं। यहाँ पर क्या है, खुशी से, WITH प्लेजर, आनंद के साथ। आप मांगे भैया से पैसा, भैया आपको पैसा दे दिए, दीदी से मांगे, दीदी पैसा दे दी, दोस्त से मांगे पैसा दे दिया, पिताजी से मांगे वो दे दिए, माताजी से मांगे वो दे दिए। It means what, pleasure, with pleasure, ठीक है। To kill with an arrow, जब हम लोग ऐसे भी यूज करते हैं ना, हम लोग तीर से किसी को मारते हैं, ठीक है, तो यहां पर ऐसे यूज करेंगे। कैसे इसका यूज करेंगे, Ram kills Ravana with an arrow, Ram ने रावण को तीर से मारा या मारते हैं, ऐसे हम लोग यूज कर सकते हैं। कवर WITH डर्ट, हम लोग क्या बोलते हैं, ये जगह पूरे धूल से कवर हो गई है। कोई भी चीज का हम लोग बात करेंगे तो वो कवर से ढक गया है, तो कवर्ड WITH डर्ट बोलेंगे। In love with him, he loves और he fell in love with him और हर, जैसे भी हम लोग इस्तेमाल कर सकें, यहाँ लव WITH हिम या हर जैसे भी हम लोग लगा सकते हैं इसको। कनेक्ट WITH, जैसे हम लोग किसी चीज से जुड़ते हैं, जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, अक्सर बोलते हैं अरे हम इसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, what does it mean, I am not connecting this thing with myself, हम लोग नहीं उससे जुड़ पा रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं कुछ बीच में गैप रह जा रहा है, या कभी-कभी कनेक्ट कर लेते हैं, दोनों बात है, कभी कनेक्ट कर सकते हैं, कभी कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो connect with, a cake made with eggs, मतलब कोई भी केक होता है जो WITH एग बनता है, कोई भी केक होगा विदाउट एग बनता है, तो हम लोग यहाँ पर विदाउट भी यूज कर सकते हैं, विदाउट एग, और WITH एग भी यूज कर सकते हैं दोस्त। तो ये हमारा इस तरह का सेंस में भी हम लोग यूज कर पाते हैं दोस्त, ये हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्त। हमको ऐसा लगता है कि, अ, WITH का जो, अ, जो सीरीज है हम लोग का Postm वाला, इसमें हम लोग बहुत अच्छे से सीख पाए होंगे दोस्त। अगर कहीं पर दिक्कत होती है इस वीडियो को आप आगे पीछे करके बार-बार देखिए, आपको समझ में आ जाएगा दोस्त। जो, और जो भी आपके पास बुक होगी, कॉम्पिटिटिव लेवल की बुक होगी, उसको आप ट्राई करेंगे सॉल्व करने का। हम लोग अभी दोस्त टू का बना चुके हैं, फ्रॉम का बना चुके हैं, और भी चूंकि preposition का हम लोग पढ़ चुके हैं, बट फिर भी हम लोग इसका Postm कर रहे हैं, मतलब इसके बाद अब इसका यूसेज बहुत लिमिटेड रह जाता है दोस्त, ठीक है। आप लोग इसका प्रैक्टिस करेंगे, जो भी दिक्कत होगी कमेंट बॉक्स में डालेंगे दोस्त, हम ट्राई करेंगे उसको सॉर्ट आउट करने का। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू दोस्त।